अगर आप india की बेस्ट यूनिवर्सिटीज से B.Pharm करना चाहते हैं तो वो कौन सी बेस्ट यूनिवर्सिटीज हैं, आज हम टॉप 10 यूनिवर्सिटीज की बात करेंगे। india के अंदर वो कौन सी टॉप 10 यूनिवर्सिटीज हैं जो कि B.Pharm के लिए बहुत पॉपुलर है और इन यूनिवर्सिटीज का नाम सुन के ऑटोमेटिक चेहरे पे स्माइल आ जाती है, क्योंकि ये यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं अगर कोई स्टूडेंट यहाँ चला जाता है एफर्ट डाल के किसी भी तरीके से कि मुझे ये पाना ही पाना है, एक ड्रीम होना चाहिए, एक सपना होना चाहिए कि उस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये सपना होता है कि वो india की टॉपेस्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले। तो आज के इस वीडियो में मैं सारी यूनिवर्सिटीज के बारे में आपको बताऊंगी, वो भी डिटेल में कि कौन सी यूनिवर्सिटी नंबर 1 पे है और उसमें एडमिशन लेने के लिए कौन सा एंट्रेंस टेस्ट होता है, वो कहाँ पे है। Hello everyone, this is Sakshi Rajput and welcome to SB pharmacy. आज के इस वीडियो में हम सारी टॉप यूनिवर्सिटी के बारे में बात करेंगे, टॉप 10 यूनिवर्सिटी के बारे में बात करेंगे जो कि india की है, जहां पे आप pharmacy में एडमिशन ले सकते हैं। टॉप 10 pharmacy college या फिर यूनिवर्सिटीज या फिर इंस्टीट्यूट बोल सकते हैं, तो वो हम किसके अकॉर्डिंग आज देखने वाले हैं, एनआईआरएफ के अकॉर्डिंग। टॉप 10 pharmacy कॉलेजेस या फिर बोल सकते हैं यूनिवर्सिटीज या फिर बोल सकते हैं इंस्टीट्यूट्स, ये हम किसके अकॉर्डिंग देखने वाले हैं, एनआईआरएफ के अकॉर्डिंग। एनआईआरएफ मतलब नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क। इसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे ये एक कम्युनिटी है जो कि क्या डिसाइड करती है, हर साल सर्वे किया जाता है यूनिवर्सिटीज का, जैसे कि बीटेक के लिए अलग किया जाता है, pharmacy के लिए अलग किया जाता है, रिसर्च किया जाता है, देखा जाता है, सर्वे किया जाता है कि कौन सी यूनिवर्सिटीज बेस्ट है, फिर उसके हिसाब से उनकी रैंकिंग होती है। तो आज के इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि फर्स्ट नंबर पे कौन सी यूनिवर्सिटी है और फर्स्ट टू 10 हम सारी यूनिवर्सिटीज देखेंगे। तो इसमें से सबसे पहले मैं बात करूंगी फर्स्ट रैंक पे जो है जामिया हमदर्द, सेकंड है पंजाब यूनिवर्सिटी, थर्ड है Birla institute of technology and science, fourth number पे है national institute of pharmaceutical education and research Mohali, fifth number पे है institute of chemical technology Mumbai, national institute of pharmaceutical education and research Hyderabad, JSS college of pharmacy Tamil Nadu, Manipal college of pharmaceutical sciences Karnataka, JSS college of pharmacy Karnataka, national institute of pharmaceutical education and research Ahmedabad. ये यूनिवर्सिटीज हैं जो कि टॉप 10 यूनिवर्सिटीज हैं, राइट। उसके बाद हम देख लेते हैं सबके बारे में। देखिए जो फर्स्ट नंबर पे आती है जामिया हमदर्द, इसका कोई भी कंपटीशन ही नहीं है, मोस्टली स्टूडेंट जानते होंगे। अगर इसमें आपको एडमिशन लेना है जामिया हमदर्द में तो इसमें आपको कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना है नॉर्मल, इसमें आपको नीट का एग्जाम देना है और उसके स्कोर कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको एडमिशन मिलेगा। तो ये one of the best university है india की, और ये अपनी जो रैंक है वो कब से मेंटेन करके रखी हुई है, कितने साल से मेंटेन करके रखी हुई है कि ये ही फर्स्ट रैंक पे आती है pharmacy के लिए और, और भी बहुत सारे मेडिकल कोर्सेज के लिए। कोर्स कौन कौन से ये करवाती है, B pharm, बी फार्म यूनानी जो तीन साल का होता है, बी फार्म जो एलोपैथी होता है वो तो फोर ईयर का होता ही है। D pharm two year, qualification criteria class twelfth पचास परसेंट होने चाहिए कम से कम, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या मैथ से, एज इसमें सेवनटीन ईयर्स। ठीक है, देखिए ये जामिया हमदर्द का इंटरफेस है। अब उसके बाद दूसरी यूनिवर्सिटी पंजाब यूनिवर्सिटी जो कि चंडीगढ़ में है, ये कौन से रैंक पे आती है? 77। अब देख लेते हैं जो आपका जामिया हमदर्द का जो रैंक है एनआईआरएफ के अकॉर्डिंग वो कितना है? 78, राइट। उसी तरीके से अगर मैं बात करूं पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़, जो इसका रैंक है एनआईआरएफ के अकॉर्डिंग वो 77 है। रैंक देखते चलिएगा। कोर्स ऑफर्ड, ये आपको बी फार्म करवाते हैं और एंट्रेंस एग्जाम, कौन से एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं? पीयू सेट के अकॉर्डिंग आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इंटरफेस कुछ इस टाइप का दिखाई देता है पंजाब यूनिवर्सिटी का। बहुत टॉप क्लास ये यूनिवर्सिटीज हैं, अगर इसमें एडमिशन हो जाता है तो कोई बात ही नहीं है, करियर बना बनाया है। उसके बाद है Birla institute of technology and science Rajasthan में है। इसकी जो रैंक की मैं बात करूं एनआईआरएफ के अकॉर्डिंग तो 75। कोर्स कौन कौन से ये ऑफर्ड करते हैं? बी फार्म कोर्स करवाता है ये, pharmacy कोर्स में बी फार्म कोर्स यहाँ पे करवाया जाता है। अब बात कर लेते हैं NIPER का। NIPER से तो हर बंदा ये है कि उसे पता ही है कि NIPER क्या होता है। National institute of pharmaceutical education and research और मोहाली मीन्स ये भी one of the best university है, इंस्टीट्यूट है बी फार्म वो pharmacy कोर्स करवाने के लिए। इसमें मास्टर्स और पीएचडी कोर्स किया जाता है। अब इसमें देखिए course offered M pharm PhD, इसकी रैंक की अगर मैं बात करूं 74.52, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया बी फार्म और प्लस जी पैट। जी पैट अगर आपका क्वालिफाई नहीं है तो आप NIPER में एडमिशन नहीं ले सकते हैं। Aspirants seeking admission in the program should have passed B.Pharm from a recognized university. Admission will be done through merit obtained in NIPER JEE followed by counseling. पहले जी पैट तो आपका क्लियर होना ही चाहिए, वो तो इस तरीके से मानिए आप, आप कोई भी बी फार्म में एडमिशन लेना चाहते हैं आप टेंथ ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए। इसी तरीके से अगर आप NIPER में एडमिशन लेना चाहते हैं तो भाई आप बी फार्म और जी पैट आपका क्वालिफाई होना ही चाहिए। उसके बाद इसमें यह है कि ये तो क्वालिफाई होना ही चाहिए, उसके बाद आपको एग्जाम एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा NIPER का, उसके बाद आपको एडमिशन मिलेगा। कुछ इस टाइप का इंटरफेस है आपका मोहाली का। उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे J S S college of pharmacy Tamil Nadu में ये है, उसकी एनआईआरएफ के अकॉर्डिंग कितनी रैंक है 68.99। कोर्स कौन कौन से ऑफर्ड करते हैं? B pharm, B pharm lateral entry, D pharm. उसके बाद कुछ इस टाइप का इसका इंटरफेस है। नेक्स्ट अगर हम बात करें institute of chemical technology Mumbai में ये है, रैंक की अगर मैं बात करूं 74.18। कोर्स कौन कौन से करवाते हैं? बी फार्म, और इसमें ओनली 30 सीट अवेलेबल है बी फार्म की। एंट्रेंस टेस्ट इसमें कौन सा होता है? Maharashtra SET means M H T SET. उसके बाद अगर हम बात करें कुछ इस टाइप का इंटरफेस है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं national institute of pharmaceutical education and research मतलब NIPER हैदराबाद, NIPER हैदराबाद का कितना रैंक है? 74.8।
कोर्स कौन सा ऑफर्ड करते हैं ये? एम फार्म और PhD. Qualification B pharm plus GPAT होना ही चाहिए अगर आप NIPER में एडमिशन ले रहे हैं। इस टाइप का कुछ इंटरफेस है इसका। और इस बार NIPER जो कंडक्ट करवा रहे जहाँ काउंसलिंग होगी वो हैदराबाद में ही होगी, NIPER हैदराबाद। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पे Manipal college of pharmaceutical sciences Karnataka, इसकी जो रैंक है वो 67.65, एट्थ टॉप एट यूनिवर्सिटीज में से ये एक है। कोर्स कौन सा ऑफर करवाते हैं? बी फार्म और डी फार्म। क्वालिफिकेशन इसमें क्लास ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट से होना चाहिए, पीसीबी या पीसीएम से, एज सेवनटीन ईयर। ये कुछ इस टाइप का इसका इंटरफेस है। नेक्स्ट अगर हम बात करें JSS college of pharmacy Karnataka, rank इसकी 65.18, कोर्स कौन कौन से ऑफर करते हैं? बी फार्म और डी फार्म। साथ ही साथ इस टाइप का इसका इंटरफेस है, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें टेंथ नंबर पे जो लास्ट टॉप टेन यूनिवर्सिटीज में से भी एक NIPER की ही है, national institution of pharmaceutical education and research Ahmedabad, इसकी जो रैंक है 63.30। कोर्स कौन कौन से करवाते हैं ये? एम फार्म और पीएचडी। क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया की मैं बात करूं बी फार्म और जी पैट। तो ये टॉप टेन यूनिवर्सिटीज हैं जो कि आपको अगर pharmacy course करना है, अगर आप इनसे कर लेते हैं तो आपका करियर सेट है। ये बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं, तो यहाँ से अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इनके एंट्रेंस टेस्ट मोस्टली मैंने बता दिया कि कौन सी यूनिवर्सिटी कौन सा एंट्रेंस टेस्ट करवाती है। सीयूईटी के अंदर इनमें से एक भी यूनिवर्सिटी नहीं है, इनके खुद के एंट्रेंस टेस्ट होते हैं मोस्टली। जिन यूनिवर्सिटीज का मैंने नहीं बताया, अगर कोई उसके लिए अप्लाई करना चाहता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, उसकी भी पूरी जानकारी मैं आपको जरूर दे दूंगी। If you have to clear out your all pharmacy concept, then download our BSP Pharmacy application from Play Store, where we provide you to all study material of B Pharmacy. In last, I just say, please like, share and subscribe our YouTube channel, which is BSP Pharmacy. Thank you so much.